रोब मार्सल के निर्देशन में बनी फिल्म दॉल लीटल मेरेक का ट्रेलर बीदे दिनों रिलीज हो गया है जिसे दिखकर दर्सक बहुत उसाहित हो गया है तो आए जानते हैं कि क्या है इसकी कहानी तो बने रहे हमारे वीडियो में सुरू से अंतक अगर आप हॉलिवुड मूवी पसंद करते हैं तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और सापने बेल आइकन को दबादे नए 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 मूवी का खावर हमेशा आप सभी के बीच लाते रहूँगा पंचान में एकेडमी आवर्ड्स यानी ओसकर द्योजागतेश का समापन हो गया है इस खास मौके पर भारत ने भी अपना जलबा दिखाया है इस बार भारत की जोली में दो ओसकर आवर्ड आये हैं जिसने देश का असिना गर्व से चोरा कर दिया है वही दूसरी और डिजनी की दो लीटल मर्मेट रिमी का ट्रिलर भी ओसकर स्रेमेनी के दोरान जारी किया गया है इससे पहले भी 30 साल अप्टूबर में डिजनी की ओर से देशनी की ओर से देशनी की बार मर्मेट का पोस्टर रिलीज किया गया था सहसी के काज रोमान चक भी प्यास के साथ एक सुन्दर और उचसाहित युवा मर्मेट की कहानी का आधार बनता है द लीटल मेरेट के रिमेक को जेन गोल्ड मैन और डेवीड मैगी ने लिखा है फिल्म में बहुत सारे बरे बरे स्टार्स है जिन्होंने करेक्टर्स को अपनी आवाज दी है यह फिल्म 26 माई 2030 को सिनिमा घरों में रिलीज होगी इससे पहले द लीटल मेरेट पोस्टर जारी किया गया था पोस्टर को सजा करते हुए कैप्सन में लिखा गया डिजनी की द लीटल मेरेट का नया पोस्टर देखे और ओस्कर के दोरान अधिकादिक ट्रेलर की सुरुवात देखे बता दे कि इस पोस्टर में एरियल समूद्र में एक चट्टान पर बैठी है और अकास की ओर देख रही है दीते महीने फरवारी में द लीटल मेरेट का टीजर रिलीज किया गया था जिसमें एरियल और प्रिंस एरिक की पहली जलक देखने को मिली थी तो ये थी लीटल मूवी की छोटी सी कहानी तब तक लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद